हम लोग पहुंच चुके हैं महराजा राम नरायन सिंग गेट यानि कि महराजा राम नरायन सिंग द्वार इसे कहा जाता है यह पत्मा फोर्ट जाने के लिए इंट्रेंस है जहां से हम लोग पत्मा फोर्ट अभी जस्ट जाएंगे लोग जाएंगे लोग शेत नहां टोग्वार शेड़ के लिए्चाना बटाने के लिए फोर्ट अश्वादा के लिए जाएंगे जाएंगे झाल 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 मेरे पीछे जस्ट आप देख सकते हो हवा महल इसकी कारिगरी देखकर आप उस टाइम की सुन्दरता का अनुमान लगा सकते हो यह कुतना सुन्दर रहा होगा अपने टाइम का ब्यूटी यह रहा होगा हवा महल से कुछ दूर चलने के बाद हम लोगो यह एक मंदिर मिला है जहां पर आके काफी रिलाक्स लग रहा है धन्दरत रहा है जताओ कर आख चलने के लगए कि असके का फर बाद रहा है जता रहा है दॉपने के बाद कर रहा है जताओ कर प्लवच्ट नाम झाल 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 किला कितना साल पुराना आप यहां पे कब से दर्वानी कर रहें चालीस पचास साल से दर्वानी यहां पे कर रहें तो मलब यह मलब महल था बना हुए था पुरा राजा वगर था तो उस टाइम जब आप थे तो उस टाइम का राजा कौन था? कमश्या नरायन से अभी इसका ओनर कोन है? स्वारब नरायन से के बाद इतना अच्छा लगा है मतलब पुराने टाइम में ज्यादा टाइम भी नहीं हो रहा आज से करीबन पचास साथ साल पहले यही वो महल है जिसकी यह मतलब सुंदरता एक्शली काफी बहुत जादा हुए होगी जो कि आज एक विरान खंडर है विरान खंडर के सिव कुछ और नहीं है मतलब देख करके अच्छा लगा